नमश्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जहां आपको मिलती है सभी कॉम्पटेटिव एक्जाम से जोड़ी महत्पुन जानकारियां जो आपकी किसी भी एक्जाम में सफल होने में काफी मदद करती है अगर आप हमारे यूट् विश्व विरासत या धरोहर है जो वक्त के साथ जरजर होती जा रही है इन विरासतों के सोने जैसे इतिहास और इसके निर्मान को बचाई रखने के लिए विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है दरसल सालों पहले हुए निर्मान वक्त के साथ बूड़े होने लगते हैं ऐसे में जरूरी है कि वह अपनी निर्मित स्थिती में बने रहें और उनकी जरजर होती अवस्था को सुधार कर सालों साल उसी स्थिती में बरकरार रखा जाए। इसलिए विश्व धरोहर दिवस मना कर इस उद्देश को बरकरार रखा जाता है विश्व धरोहर दिवस को विश्व विरासत दिवस भी कहते हैं हर साल 18 एपरेल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है इसे शुरुवात में विश्व समारक दिवस के तौर पर मनाया जात था भलाकि युनेस्को ने इस दिन को विश्वby कई दोर Come दोर दिवस के महत्व की तो हर देश का अतीथ और उस अतीथ से जुड़ी कई सारी गौरफ गाताएं हैं इन गौरफ गाताओं की कहानिया बया करती हैं वहां स्थित, ततकालिक समय के समारक और धरोहर युद्ध, महापुरुष, हारजीत, कला संस्कृति आदी को इतिहास के पन्नों पर दर्श करने के साथ ही उनके सबूत के तौरपन इन स्थलों को सदेव जीवित रखना जरूरी है दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे भी अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमारे ले कोई भी सबाल है तो कमेंट में लिखकर हमें बताए दोस्तों अब आप हमें फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई टॉपिक पे एक नई वीडियो के साथ नमस्कार